नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? पिछले कुछ समय से ये देखा जा रहा है कि कई सारे देश में हंगामे चल रहे हैं। आज मैं कुछ विषयों पे आपसे बात करने वाला हूँ, तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कई दिनों से ये देखा जा रहा है कि संसद के अंदर हंगामे हो रहे हैं और पिछले करीब 12 दिन का ये जो संसद का सत्र चल रहा है, बजट सत्र, इसमें एक भी काम नहीं हुआ है। हंगामे हंगामे और सिर्फ हंगामे। आम जनता का पैसा पानी में जा रहा है। आम जनता मतलब समझ रहे हैं कि एक दिन का संसद का सत्र चलाने का खर्च करोड़ों में है और वो खर्च शून्य हो रहा है क्योंकि काम नहीं हो रहा है। पक्ष और विपक्ष एक दूसरे पे आरोप लगाते हैं और उसके बाद नारेबाजी होती है, फिर संसद का सत्र लगातार बंद हो रहा है। इसी बीच आज कर्नाटका चुनाव की घोषणा कर दी गई है और कर्नाटका में जल्द ही चुनाव होने वाले हैं और कर्नाटका चुनाव से ये पता चलेगा कि आखिर पलड़ा किसका भारी है। क्या पक्ष का हंगामा या विपक्ष का शोर शराबा दोनों आपस में टकराएँगे, और टकराएँगे तो जीत किसकी होगी? जीत का तो इंतजार हम पिछले तीन साल से कर रहे हैं सुशांत सिंह राजपूत मामले में, लेकिन उस पे तो ना कोई हंगामा है, ना कोई चर्चा है, ना कोई बात है, क्योंकि अब ऐसा लग रहा है कि इस मामले में तो चुप्पी साध ली गई है। बातें हो रही थी कई सारी। उस दिन हम बहुत खुश हुए थे जब हमें यह पता चला था, जब हमने टीवी पे ये न्यूज़ देखा था कि सुशांत सिंह राजपूत मामले में जांच सीबीआई को सौंप दी गई है। लेकिन कहीं ना कहीं लगता है कि ये जांच सीबीआई को सौंप करके वहीं पे कहानी को खत्म कर दिया गया था। बड़ा राजनीतिक साजिश था, बड़ी राजनीतिक बातें थी जो कि हर किसी की समझ में नहीं आया था और जिसके कारण से ये मामला को ही बिल्कुल खत्म कर दिया गया। और हम पहले ही कहते थे कि बहुत ही बड़ी राजनीतिक चाल है और इसमें बहुत बड़े-बड़े लोगों के इन्वॉल्वमेंट है, इसलिए धीरे से एक दिन ऐसी खबर आएगी कि सुशांत सिंह राजपूत मामले को क्लोज कर दिया गया है। किसी को पता भी नहीं चलेगा, किसी को पता चलेगा तो पता चल के कर भी क्या लेगा, क्योंकि आजकल तो हर कोई अपने काम में व्यस्त। अब इसी से संबंधित एक चीज और मैं आपको बताना चाहता हूं। कई लोगों को तो मालूम है, कई लोगों को नहीं मालूम है। भोजपुरी इंडस्ट्रीज की एक एक्ट्रेस थी, आकांक्षा दूबे, जो कि काफ़ी टैलेंटेड, काफ़ी सारे फ़िल्मों में उसने काम किया और काफ़ी सारे गाने के एल्बम में भी काम किया। अचानक ही बनारस में उसने अपने जीवन को समाप्त कर लिया। फ़िल्म की शूटिंग थी, पहले रात को बर्थडे पार्टी हुई, बर्थडे पार्टी में वो गई थी। वापस जब आई तो इंस्टाग्राम पे लाइव आई, रोने लगी और उसके बाद सुबह ये पता चलता है कि आकांक्षा दुबे ने अपने जीवन को समाप्त कर लिया। कहानी लगभग सेम है, जैसे सुशांत सिंह राजपूत का कहानी है वैसे ही आकांक्षा दुबे की कहानी। अब सुशांत सिंह राजपूत के पीछे तो कितने लोग हैं, थे, वो हम सबको पता है। दूसरी तरफ हम बात करें आकांक्षा दुबे की, तो यहाँ भी कितने लोग हैं सबको पता है। लेकिन भोजपुरी इंडस्ट्रीज के बड़े-बड़े नाम चुप हैं। आखिर बोलें कैसे, क्योंकि वो तो उनके साथी हैं। सबसे बड़ी समस्या यही है कि कोई कुछ बोलना ही नहीं चाहता है, पता रहते हुए भी चुप है। पर्सनली बातें करो तो वो ज़रूर नाम लेते हैं कि समर सिंह के साथ आकांक्षा दुबे का पिछले तीन चार सालों से रिलेशनशिप था और वो धमकाता था, काम करा के पैसे भी नहीं देता था। ये आरोप लगाया आकांक्षा की माँ ने। आकांक्षा की माँ जो कि अपनी बेटी की मौत के बाद सीधा पहुंची बनारस और उसने मीडिया को बुलाया। उसने पुलिस में नेम्ड एफआईआर किया समर सिंह और उसके भाई के खिलाफ। अब कहानी यहाँ पे ऐसी है कि सुशांत सिंह राजपूत मामले में तो हम खुल करके नाम ले रहे थे, लेकिन परिवार के तरफ से कोई नेम्ड एफआईआर दर्ज नहीं हुआ था जिसमें यह कहा जाए रिया चक्रवर्ती, सिद्धार्थ पिठानी, इन दोनों ने ही मिलकर के कुछ किया है, ऐसा नहीं था। लेकिन दूसरी तरफ आकांक्षा दुबे के मामले में उसकी मां खुल करके सामने आई और मीडिया को बुला करके उसने कहा कि समर सिंह और उसके भाई ने चार दिन पहले ही धमकाया था फोन पे और ये कहा था कि तुमको जान से मार देंगे। और उसके चार दिन के बाद ही आकांक्षा दुबे इतनी डर गई या इसके पीछे क्या हुआ कि उसके जीवन खत्म हो गया। अब ये दोनों बातें ऐसी हैं कि एक दूसरे से मिलती जुलती हैं। मैं सिर्फ इसलिए बता रहा हूं कि देश में ऐसी रोजाना कई घटनाएं हो रही हैं और उन घटनाओं पे कोई भी कार्रवाई नहीं हो रही है। मामला चाहे महाराष्ट्र का हो, मामला चाहे उत्तर प्रदेश का हो। और ये आकांक्षा दुबे का मामला वाराणसी के एक होटल का है। हम ये उम्मीद करते हैं कि जिस प्रकार से आकांक्षा दुबे की मां अचानक ही बेटी के मौत के बाद तुरंत पहुंची हैं बनारस उस होटल में, पुलिस में जाकर के उन्होंने नेम्ड एफआईआर करवाया है। गुनाहगार जो हैं वो फरार बताए जा रहे हैं।
और भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ के बड़े कलाकार हैं, उन्हें सिर्फ फेसबुक पे दो शब्द श्रद्धांजलि के लिखने से फुर्सत मिले तब तो वो आगे कुछ बात करें। उन्होंने दो शब्द सबने, कई लोगों ने लिख दिए फेसबुक पे और सोच लिया कि हमारा तो कर्तव्य यहीं समाप्त हो गया। कितनी आकांक्षा आएंगे, कितनी आकांक्षा जाएंगे, उन्हें क्या फ़र्क पड़ रहा है, क्योंकि वो तो भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ के स्टार हैं ये लोग। लेकिन इन्हें शर्म आनी चाहिए कि तुम्हारे बीच काम करने वाली एक लड़की जो कि अभी इस दुनिया में नहीं है और तुम्हें सब कुछ पता है, इसके बावजूद भी तुम्हारे मुंह पे ताले लगे हुए हैं। कल को अगर ये बातें तुम्हारे साथ हो जाती तो कौन बोलता? मैं पर्सनली नहीं जानता था आकांक्षा दूबे को, हाँ उनके गाने को सुना है टीवी में, लेकिन कहीं ना कहीं एक बार फिर से दुख होता है कि आखिर लोग अपना जीवन क्यों समाप्त कर रहे हैं। पहले से ही हम सुशांत सिंह राजपूत का कष्ट झेल रहे हैं और ये दूसरा मामला फिर से आ गया जो कि बहुत ही दिल दुखाने वाला है और बहुत ही मानसिक अशांति की तरफ ले जाने वाला है। हमें तो ये लगता है कि ऐसी कोई भी घटना नहीं होनी चाहिए। अगर आपको कोई परेशान कर रहा है, आपको कोई मुश्किल में डाल रहा है, तो आप अपने आप को समाप्त मत करो। आपके अंदर वो हिम्मत होनी चाहिए, आपको लड़ना चाहिए, आपको अपने नज़दीकियों को, परिवार वालों को जो परेशानी है वो बताना चाहिए, ताकि ये लड़ाई समाज में ऐसे कई दरिंदे हैं जो कि किसी को भी परेशान करते हैं। तो लेकिन अगर आपने अपना जीवन समाप्त कर लिया तो इसे क्या मिला? उल्टा और परिवार भी दुखी। आप तो चले गए, लेकिन आपने अपने चाहने वालों को, परिवार वालों को दुखी कर दिया और आज भी सब लोग दुखी हैं। तो इसलिए कभी भी ऐसा कोई कदम ना उठाएं। अगर आपको लगता है कि आप परेशान हैं तो लोगों से मदद लें, खुल करके सामने आएं, पुलिस को बोलें, घर वालों को बोलें, दोस्त को बोलें, और उस जो भी बदमाश है उससे मुकाबला करने की हिम्मत रखें। मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो में नई बातों के साथ। जय हिंद, जय भारत।